देखिए बच्चों, हम पढ़ रहे थे ट्वेल्थ क्लास की इतिहास की पाठ्य पुस्तक का भाग तीन, जिसमें मुख्यतः आधुनिक भारत का इतिहास है। और इसका हम तेरहवा पाठ पढ़ रहे थे महात्मा गाँधी और राष्ट्रीय आंदोलन। और इसका आज हम पांचवा भाग पढ़ेंगे, जिसमें हम मुख्यतः गांधी जी के अंतिम जन आंदोलन के बारे में पढ़ेंगे, जो अंग्रेजों के खिलाफ था, भारत छोडो आंदोलन, या जिसको कह देते हैं अंग्रेजों भारत छोडो आंदोलन। इसके पिछले भागों में, इसी अध्याय के पिछले कुछ भागों में हमने पढ़ा था कि गांधी जी अफ्रीका से भारत आए थे, फिर भारत में उन्होंने एक आंदोलन किया था। कौन सा गांधी जी का पहला आंदोलन था जो हमने पढ़ा था? बड़ा आंदोलन गांधी जी का पहला था, असहयोग आंदोलन। फिर एक नमक कानून के खिलाफ उन्होंने नमक सत्याग्रह या जिसको सविनय अवज्ञा आंदोलन कहते हैं वो पढ़ा था। उसके बाद हमने देखा था कि गोलमेज सम्मेलन वगैरह हुए थे, और साथ ही हमने पिछली कक्षा में ये भी समझा था कि द्वितीय विश्व युद्ध उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी में शुरू हो गया। द्वितीय विश्व युद्ध शुरू होने के बाद अंग्रेजों की स्थिति बदल गई थी। अब अंग्रेज भारतीयों से सहयोग की अपेक्षा कर रहे थे। अंग्रेज चाहते थे कि इस द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान भारतीय अंग्रेजों का सहयोग करें, समर्थन करें और सहायता करें। ज़्यादा से ज़्यादा भारतीय ब्रिटिश सेना में भर्ती हों और अंग्रेजों की तरफ से मोर्चों पर लड़ने जाएं और हर तरीके से अंग्रेजों के युद्ध प्रयासों में भारतीय लोग समर्थन करें, उनका सहायता करें। अब पलड़ा बदल चुका था, मतलब अंग्रेज भारतीयों के पास कुछ ना कुछ वो भेजेंगे, समझौते के, जिन्हें शिष्टमंडल वगैरह कहते हैं वो भेजेंगे, जिनमें हमने देखा भी था एक पिछली कक्षा में क्रिप्स मिशन या क्रिप्स प्रस्ताव। 1942 में स्टेफोर्ड क्रिप्स की अध्यक्षता में अंग्रेजों ने एक आयोग भारत में भेजा था, जो भारतीयों से आके कहता है कि तुम्हारी जो भी मांग है स्वशासन से संबंधित, वो मांगे हम पूरी करेंगे। मतलब भारत को डोमिनियन स्टेट, अधिराज्य का दर्जा दिया जाएगा, तुम्हें स्वशासन का अधिकार दिया जाएगा युद्ध के बाद, लेकिन पहले युद्ध में आप हमारा समर्थन करो, हमारी सहायता करो। ऐसा अंग्रेज भारतीयों से कह रहे हैं। क्रिप्स प्रस्ताव की बात कर रहे हैं जो 1942 में आया। गांधी जी ने यह कहते हुए क्रिप्स प्रस्तावों को अस्वीकार कर दिया था कि हमें आगे की तारीख का चेक नहीं चाहिए। ये मत कहो कि युद्ध के बाद का क्या देंगे, ये कहो कि युद्ध से पहले क्या दे सकते हैं। युद्ध से पहले हमारी मांगे पूरी करो, स्वशासन का अधिकार भारतीयों को दो, उसके बाद हम युद्ध में आपकी सहायता कर सकते हैं। आप तो युद्ध के बाद कुछ देने की बात कर रहे हो, मतलब आगे की तारीख का चेक मत फाड़ो। तो गांधी जी ने किन प्रस्तावों के बारे में कहा था? उत्तर तिथीय चेक, क्रिप्स मिशन या क्रिप्स प्रस्तावों के बारे में। अब हम आगे देखते हैं, आगे की जो चीजें हैं वो हम इस अध्याय में, इस भाग में पढ़ेंगे। तो देखिए, क्रिप्स मिशन कब आता है? 1942 में। की विफलता के बाद महात्मा गांधी ने ब्रिटिश भारत के खिलाफ अपना तीसरा और बड़ा आंदोलन छेड़ने का फैसला किया। अब गांधी जी कौन सा तीसरा आंदोलन शुरू करेंगे? तो गांधी जी का पहला बड़ा आंदोलन कौन सा था? असहयोग आंदोलन। दूसरा कौन सा था? सविनय अवज्ञा आंदोलन, जो दांडी मार्च के बाद उन्होंने शुरू किया था, जिसे नमक सत्याग्रह भी कहते हैं। और तीसरा आंदोलन आज पढ़ेंगे, भारत छोडो आंदोलन। ठीक है, गांधी जी ने कहा क्रिप्स प्रस्तावों के बारे में कि अभी कुछ देना है या नहीं देना है, आगे की तारीख का चेक मत दो। तो फिर अंग्रेजों ने क्रिप्स प्रस्ताव में बाद में यह भी कहा था कि हमारी आखिरी कोशिश है आपसे बातचीत करने की, अगर आप हमारा युद्ध में साथ दोगे तो युद्ध के बाद हम आपकी कुछ मांगे पूरी कर देंगे, भारत आपको स्वशासन दे देंगे, भारत को अधिराज्य डोमिनियन स्टेट का दर्जा दे दिया जाएगा। लेकिन अगर आप हमारी इस बात से सहमत नहीं हो तो हम अपनी लड़ाई खुद लड़ लेंगे। ये अंग्रेजों ने कहा था कि अब हम दोबारा आपसे कोई बातचीत नहीं करेंगे। तो गांधी जी ने फिर आंदोलन शुरू किया, वो कौन सा है? भारत छोडो आंदोलन। मतलब क्रिप्स प्रस्तावों की विफलता के बाद जो बातचीत हुई ये असफल रही और उसके बाद गांधी जी ने तीसरा आंदोलन छेड़ने का फैसला लिया और अगस्त 1942 में शुरू हुए इस आंदोलन को क्या नाम दिया गया है? अंग्रेजों भारत छोडो आंदोलन। ये अगस्त के महीने में शुरू होगा, इसलिए इसी को अगस्त क्रांति भी कहते हैं। तो ध्यान रखना, अंग्रेजों भारत छोडो आंदोलन या अगस्त क्रांति। अब गांधी जी का तीसरा आंदोलन शुरू होगा कब? अगस्त 1942 में। इससे पहले मैं आपको एक बात और याद दिलाना चाहता हूं जो हमने पिछली कक्षा में समझा था कि मुस्लिम लीग क्या कर रही थी इस समय। मुस्लिम लीग अलग पाकिस्तान की मांग कर रही थी। हमने देखा था पिछली कक्षा में कि मुस्लिम लीग का 1940 में लाहौर में एक अधिवेशन हुआ और उस अधिवेशन में हम उन्होंने कह दिया था कि मुसलमानों के लिए भारत में एक अलग देश बना देना चाहिए, भारत का विभाजन करना चाहिए और वो अलग देश का क्या नाम होगा? पाकिस्तान। ऐसी बात मुस्लिम लीग कर रही थी। तो मुस्लिम लीग कांग्रेस का साथ नहीं देगी आंदोलनों में, वो अलग रहेगी, वो अंग्रेजों से बातचीत करेगी कि कैसे हम अल्पसंख्यकों मुसलमानों के हितों की रक्षा कैसे करें इस देश में, कैसे एक अलग देश प्राप्त करें। देखिए आगे बढ़ते हैं। अब अंग्रेजों भारत छोडो आंदोलन कब होता है? ये 1942 में। प्रारंभ की बात कर रहे हैं तो अगस्त 1942 में यह प्रारंभ हुआ और बंबई में, बंबई में कांग्रेस कार्यकारिणी की एक बैठक हुई थी। उस बैठक में गांधी जी ने भाषण दिया था और भाषण में कहा था कि ये हमारी आखिरी और महत्वपूर्ण लड़ाई हम अंग्रेजों से लड़ने जा रहे हैं। और ये आंदोलन उस बैठक के अगले दिन से, मतलब वो कार्य समिति की बैठक बंबई में हुई। बंबई में कहाँ हुई थी उसकी बैठक? बंबई के गवालियर टैंक मैदान में। तो उसी जगह से माना जाता है कि ये आंदोलन शुरू हो गया था। तो प्रारंभ हुआ अगस्त 1942 में, किस जगह से? बंबई के गवालियर टैंक मैदान से आंदोलन शुरू हो गया। जैसे ही आंदोलन शुरू हुआ 9 अगस्त 1942 को, एक तरफ युद्ध चल रहा है तो अंग्रेज नहीं चाहते थे कि सीमाओं पे सैनिक लड़ रहे हैं और भारत के अंदर अशांति फैले, आंदोलन चले, इसलिए अंग्रेजों ने आंदोलन शुरू करने से पहले ही सुबह सुबह ही ऑपरेशन जीरो आवर चलाया। सुबह होने से पहले ही अंग्रेजों ने ऑपरेशन जीरो आवर के तहत कांग्रेस के सभी बड़े-बड़े नेताओं को गिरफ्तार करके जेल में डाल दिया ताकि आंदोलन चले ही नहीं। देखिए, गांधी जी ने कौन सा नारा दिया इस आंदोलन के तहत, करो या मरो। जब गांधी जी भाषण दे रहे थे यहां बंबई के गवालिया टैंक मैदान में, तो कहा था कि हम अंग्रेजों से अपनी आखिरी लड़ाई लड़ने जा रहे हैं, अब हम पीछे नहीं हटेंगे, करेंगे या मरेंगे, या तो भारत को आजाद कराएंगे या आजाद कराने की कोशिश में अपनी जान दे देंगे, किसी को मारेंगे नहीं। मारना तो हिंसा हो जाती है और गांधी जी हिंसा पसंद नहीं करते थे, वो अहिंसा के पुजारी थे। तो मरो या मारो नहीं, करो या मरो का नारा किसने दिया था? गांधी जी ने। कब दिया था? 1942 भारत छोडो आंदोलन के तहत। गांधी जी व अन्य कांग्रेस के शीर्ष नेताओं को गिरफ्तार कर लिया गया। सुबह होने से पहले ही, आंदोलन शुरू करने से पहले ही उनको गिरफ्तार कर लिया अंग्रेजी सरकार ने, ब्रिटिश सरकार ने, ताकि ये आंदोलन चले ही नहीं। अब देखिए, फिर भी आंदोलन चला तो कैसे चला देखिए। देश भर के युवा कार्यकर्ताओं, युवा कार्यकर्ता हड़तालों, तोड़फोड़ की कार्रवाई के जरिए आंदोलन चलाते रहे। बड़े नेता तो गिरफ्तार हो गए, लेकिन देश के जो युवा नौजवान थे उन्होंने फिर ये आंदोलन चलाया, उन्होंने ही फिर इस आंदोलन का नेतृत्व किया, हड़तालें की, तोड़फोड़ किया, कार्रवाई और आंदोलन ये चलाते रहे। जयप्रकाश नारायण ये भी एक युवा थे उस समय और ये कांग्रेस के समाजवादी विचारधारा के नेता थे। तो जयप्रकाश नारायण ने भूमिगत रहकर यह आंदोलन चलाया। जयप्रकाश नारायण ने भूमिगत रहकर यह आंदोलन चलाया था। तो जयप्रकाश नारायण समाजवादी कांग्रेस के नेता थे, उन्होंने भूमिगत रहकर फिर यह आंदोलन चलाया था। ठीक है, भूमिगत का तात्पर्य है कि अंग्रेजों के नजर में नहीं आए, सरकार के नजर में नहीं आए, नहीं तो वो गिरफ्तार कर लेंगे। और गुप्त रूप से छुप छुप कर लोगों को, युवाओं को मोटिवेट किया, उनका उत्साहवर्धन किया और आंदोलन में शामिल होने के लिए उन्हें, अ, समझाया। तो ये काम किसने किया? जयप्रकाश नारायण ने। और भी कई नेता थे, राम मनोहर लोहिया, अच्युत पटवर्धन, अरुणा आसफ अली, ऐसे कुछ युवा नेता थे। लेकिन एक नाम जरूर याद रखना कि जयप्रकाश नारायण ने किस आंदोलन में बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया था, यह है भारत छोडो आंदोलन। देखिए आगे, पश्चिम में सतारा, पश्चिम बंबई में पड़ता है, महाराष्ट्र के, महाराष्ट्र में बंबई के पास सतारा, और पूर्व के कुछ क्षेत्र जिनमें मेदिनीपुर जैसे कई जिलों में स्वतंत्र सरकार या प्रति सरकार की स्थापना कर दी गई। इसका क्या तात्पर्य है? जैसे कोई क्षेत्र है सतारा, ये मान लो सतारा का क्षेत्र है, यहाँ पर अंग्रेजों का शासन है, अंग्रेज अधिकारी यहाँ पर शासन संभालते हैं। अब जब आंदोलन हुआ, यहाँ के लोगों ने आंदोलन किया, तो अंग्रेज अधिकारी इस जगह को छोड़कर भाग गए, तो फिर यहाँ का प्रशासन वहाँ के स्थानीय लोगों ने संभाल लिया। तो इसे क्या कहेंगे? इसे कहेंगे स्वतंत्र सरकार बन गई थी, प्रति सरकार। इस समय भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान कई जगहों पर स्थापित हुई, जिनमें सबसे लंबे समय तक फिर लोग स्वतंत्र सरकार चलाते रहे, वो कौन सी जगह है? सतारा। आगे देखिए, अंग्रेजों ने भारत छोड़ो आंदोलन के प्रति काफी सख्त रवैया अपनाया, क्योंकि अंग्रेजों को पता था कि सीमाओं पे युद्ध चल रहा है और भारत के अंदर अशांति फैले ऐसा नहीं होना चाहिए, इसलिए उन्होंने पूरे ताकत से इस आंदोलन को दबाने की कोशिश की, सख्त रवैया अपनाया। फिर भी इस आंदोलन को दबाने में सरकार को साल भर से ज्यादा समय लग गया, लगभग एक साल में जाके ये आंदोलन सरकार ने दबा दिया था। आगे देखिए, भारत छोड़ो आंदोलन सही मायने में एक जन आंदोलन था। अब तक जो आंदोलन हुए उनमें से सही मायनों में जन आंदोलन तो यही था। क्यों था? क्योंकि कांग्रेस के बड़े नेता गिरफ्तार हो चुके थे, कोई युवाओं को या आंदोलनकारियों को निर्देश देने वाला था नहीं, तो लोगों ने अपनी मर्जी से हड़ताल, जुलूस, तोड़फोड़ जो भी किया, जनता ने अपनी मर्जी से आंदोलन चलाया, बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया। इसलिए सही मायनों में जन आंदोलन कौन सा है? भारत छोड़ो आंदोलन, जिसमें लाखों आम हिंदुस्तानी शामिल थे। युवाओं ने अपने कॉलेज छोड़कर जेल का रास्ता अपनाया, कॉलेज छोड़ दिए, जेल में जाने को तैयार थे वो। मोहम्मद अली जिन्ना के नेतृत्व में मुस्लिम लीग इस आंदोलन से अलग रही। देखिए मुस्लिम लीग क्या चाहती है? मुस्लिम लीग कह रही है कि ये आंदोलन अगर सफल रहा तो भारत आजाद होगा और भारत का शासन कांग्रेस के हाथ में आ जाएगा, कांग्रेस यहाँ की सरकार बनाएगी। इसका मतलब है मोहम्मद अली जिन्ना और मुस्लिम लीग ये मानते थे कि कांग्रेस हिंदुओं की पार्टी है, मतलब हिंदुओं का शासन रहेगा, तो भारत में रहने वाले अल्पसंख्यक जो मुसल-, मुसलमान हैं उनका क्या होगा। तो मुस्लिम लीग सोचती थी कि इस आंदोलन में शामिल मत हो और साथ में अपनी दूसरी मांग जारी रखो, और वो कौन सी थी? एक अलग राज्य की मांग, एक अलग देश की मांग, पाकिस्तान की मांग। तो मुस्लिम लीग और मोहम्मद अली जिन्ना ने इस आंदोलन में भाग नहीं लिया था, वो इससे अलग थे, इसका विरोध और कर रहे थे। आगे देखिए क्यों कर रहे थे, वो लिखा हुआ है, क्योंकि लीग, मुस्लिम लीग की बात कर रहे हैं, लीग पृथक पाकिस्तान की मांग कर रही थी, इसलिए वो इस आंदोलन में शामिल नहीं हुई। 1944 में गांधी जी को जेल से रिहा कर दिया गया, क्योंकि फिर आंदोलन दबा दिया गया था। गांधी जी जो जेल में थे उनकी तबीयत खराब हो गई थी। जेल में ही इसी आंदोलन के दौरान गांधी जी आगा खां पैलेस में बंद किया गया था गांधी जी को, बंबई के आगा खां पैलेस में, और वहीं पर उनकी धर्मपत्नी कस्तूरबा गांधी जी का भी देहांत हो गया था। गांधी जी की भी जेल में तबीयत खराब थी, सरकार नहीं चाहती थी कि गांधी जी जेल में मरे, नहीं तो आंदोलन अलग रूप ले लेगा, बहुत तेजी से फैलेगा। इसलिए गांधी जी को 1944 में जेल से रिहा कर दिया। गांधी जी ने कांग्रेस और लीग के बीच फासले को पाटने के लिए जिन्ना के साथ कई बार बात की। अब गांधी जी जब जेल से आए तो क्या करेंगे? गांधी जी चाहेंगे कि जो मुस्लिम लीग है, जो कांग्रेस का विरोध कर रही है, इस आंदोलन का विरोध कर रही है और अलग देश की मांग कर रही है, उनको समझाएं। इसलिए गांधी जी ने मोहम्मद अली जिन्ना से खूब बातचीत की ताकि कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच जो फासले पैदा हो गए हैं उसको मिटा सके। गांधी जी ने ऐसे प्रयास किए जेल से आने के बाद। आगे देखिए, 1945 में ब्रिटेन में लेबर पार्टी की सरकार बनी। देखिए 1945 तक फिर द्वितीय विश्व युद्ध भी खत्म हो गया था। द्वितीय विश्व युद्ध में जीत गए थे अंग्रेज अमेरिका के सहयोग से, और अब वहां पर जब चुनाव हुए इंग्लैंड में तो सरकार बदल गई थी, दूसरी सरकार बनी 1945 में, लेबर पार्टी की सरकार, और प्रधानमंत्री बने इंग्लैंड के क्लीमेंट एटली। यह सरकार भारतीय स्वतंत्रता के पक्ष में थी। जो ये प्रधानमंत्री बने हैं इंग्लैंड में नए क्लीमेंट एटली और लेबर पार्टी की सरकार है, ये भारत को स्वतंत्र करना चाहती थी, मतलब थोड़ी उदार सरकार थी ये और भारत की स्वतंत्रता के पक्ष में थी। तो अब आगे देखिए, अब जो प्रधानमंत्री बने हैं क्लीमेंट एटली, इन्होंने भारत का वायसराय या गवर्नर जनरल बनाकर किसको भेजा? लॉर्ड वेवेल को। तो वायसराय लॉर्ड वेवेल आते हैं और फिर वो क्या करते हैं, देखिए वायसराय लॉर्ड वेवेल ने कांग्रेस और मुस्लिम लीग के प्रतिनिधियों के बीच कई बैठकों का आयोजन किया। क्यों कर रहे हैं लॉर्ड वेवेल ऐसा? क्योंकि अब ये चाहते हैं कि भारत में कुछ ऐसा शासन स्थापित किया जाए कि भारतीयों की मांग पूरी हो सके, भारतीयों को शांत किया जा सके। यहां तक कि सरकार चाह रही है कि भारतीयों को स्वतंत्रता दे दी जाए, लेकिन कैसे दी जाए स्वतंत्रता? मुस्लिम लीग तो पकड़ के बैठी अंग्रेजों को कि जाने नहीं देंगे, पहले बांटो फिर छोड़ो। क्या बांटो? भारत का विभाजन करो, मुसलमानों को एक अलग देश दो, हिंदुओं को एक अलग देश दो, तभी हम जाने देंगे। इसलिए जो नए गवर्नर जनरल आए लॉर्ड वेवेल, इन्होंने एक योजना प्रस्तुत की थी जिसका नाम था लॉर्ड वेवेल योजना। 1945 में ये योजना इन्होंने पेश की। इस योजना के तहत मुस्लिम लीग के नेताओं को शिमला में बुलाया, कांग्रेस के नेताओं को शिमला में बुलाया और बैठ के कई बार चर्चा की कि कैसे भारत को विभाजन विभाजन ना किया जाए भारत का और किस तरह भारत में नया शासन स्थापित किया जाए। लेकिन सारी योजना असफल रही क्योंकि मुसलमानों की मुस्लिम लीग की एक ही मांग थी कि अलग देश चाहिए। ठीक है, तो ये थी लॉर्ड वेवेल योजना की बात। आगे 1946 की शुरुआत में प्रांतीय विधानमंडलों के लिए नए सिरे से चुनाव किए गए। अब भारत में जो प्रांत होते थे, राज्य होते थे, देखो केंद्र सरकार तो मुख्यतः अंग्रेज ही चलाते थे, लेकिन भारत में कुछ राज्य थे, उनमें कुछ ऐसा शासन स्थापित किया गया था जिसे द्वैध शासन कहते हैं। तो उनमें कुछ भारतीय सरकार, भारतीयों के द्वारा चुनी गई सरकार भी शासन चलाती थी। तो देखिए 1946 में उन प्रांतीय विधानमंडलों के लिए चुनाव हुए। अब चुनाव में क्या हुआ, सामान्य श्रेणी की सीटों पर कांग्रेस को भारी सफलता मिली और मुसलमानों के लिए आरक्षित सीटों पर मुस्लिम लीग को भारी बहुमत मिला। मतलब कुछ सीटें ऐसी थी जिन पे मुसलमान ही चुनाव लड़ेंगे, उन पे तो सारे मुसलमान जीत गए, जो सामान्य सीट थी। सीधी बात यह है कि हिंदुओं ने कांग्रेस का समर्थन किया, दबा के वोट दिए, और मुसलमानों ने मुस्लिम लीग का समर्थन किया। मतलब अब क्लियर हो चुके हैं कि मुसलमान मुस्लिम लीग को वोट दे रहे हैं। इसका तात्पर्य ये है कि मुसलमानों की भी भावना यही थी कि देश का विभाजन किया जाए, और मुस्लिम लीग की मांग का समर्थन कर दिया वोट देके कि अलग देश पाकिस्तान बनाया जाए। तो देखिए राजनीतिक ध्रुवीकरण पूरा हो चुका था, दो ध्रुव बन चुके थे, कौन-कौन से, एक कांग्रेस और एक मुस्लिम लीग। इस तरह दो ध्रुवीकरण हो चुके थे, देश की जनता आपस में बट चुकी थी, मुसलमान मुस्लिम लीग के साथ थे और हिंदू कांग्रेस के साथ थे। तो अब बस विभाजन ही एक रास्ता था। फिर भी देखिए रास्ता निकालने की कोशिश की गई कि विभाजन रोका जा सके, और आता है कैबिनेट मिशन योजना 1946 में। कैबिनेट मिशन योजना, कुछ तीन कैबिनेट मंत्रियों को अंग्रेजी सरकार ने भारत में भेजा, क्योंकि मुस्लिम लीग तो मांग कर रही थी कि अलग देश दो और कांग्रेस कह रही थी कि विभाजन तो होने ही नहीं देंगे। गांधी जी कह रहे थे विभाजन होगा तो मेरी लाश पे से ही होगा, देश के टुकड़े में होने ही नहीं दूंगा। तो कोई ऐसा समाधान निकाला जाए। अंग्रेज चाह रहे हैं कि हम भारत को छोड़ के जाएं, अब हम भारत को आजादी दें, ऐसी चाह रही है जो नई सरकार लेबर पार्टी की बनी है इंग्लैंड में वो। लेकिन अब दे कैसे? अलग पाकिस्तान बनाए तो कांग्रेस विरोध करती है और नहीं बनाए तो मुस्लिम लीग अंग्रेजों को जाने ही नहीं दे, वो कह रहे हैं हम दंगे फैला देंगे, ये वगैरह वगैरह कर देंगे, ये सारी चीजें हैं। इसलिए तीन कैबिनेट मंत्रियों को भेजा गया भारत में कि आप जाइए वहां के नेताओं से, भारत में जाके मुस्लिम लीग और कांग्रेस के नेताओं से बात कीजिए और कुछ समाधान निकालिए। तो कैबिनेट मिशन योजना इसको कहते हैं, जो 1946 में भारत में आई और उन्नीस सौ छियालीस, 1946 की गर्मियों में कैबिनेट मिशन भारत आया। इस मिशन ने कांग्रेस और मुस्लिम लीग को एक ऐसी संघीय व्यवस्था, समझना, कांग्रेस और मुस्लिम लीग दोनों को बिठा के समझाया है, दोनों के नेताओं को बिठा के समझाया है। क्या समझा रहा है कि एक ऐसी संघीय व्यवस्था पर राजी करने का प्रयास किया जिसमें भारत के भीतर भी विभिन्न प्रांतों को सीमित स्वायत्तता दी जा सके। कह रहे हैं कि भारत का विभाजन तो हम नहीं करेंगे, मना कर दिया कि मुसलमानों को या मुस्लिम लीग को अलग देश हम नहीं दे सकते। इतना कर सकते हैं कि भारत के अंदर ही कुछ ऐसी व्यवस्था बना दें कि मुसलमानों का प्रांत अलग रहेगा और उनके अधिकारों की रक्षा वहां पे होगी, अल्पसंख्यकों के अधिकारों की रक्षा वहां पे होगी, ऐसी संघीय व्यवस्था बना दे।
एक ही देश में अलग-अलग ऐसे स्वतंत्र टाइप के राज्य बना दे। तो मतलब बात यह है कि कैबिनेट मिशन ने कांग्रेस और मुस्लिम लीग के नेताओं को बिठा के बात की, मुसलमानों को कहा कि पाकिस्तान तो नहीं दिया जाएगा आपको, ऐसी ऐसी कुछ व्यवस्था कर देंगे कि आपके अधिकारों की रक्षा हो। लेकिन ये सारी वार्ताएँ भी क्या रही, विफल रही। मोहम्मद अली जिन्ना और मुस्लिम लीग की एक ही मांग थी कि पाकिस्तान चाहिए या तो दे दो, नहीं तो लड़ कर लेंगे पाकिस्तान। ऐसी बात कही मुस्लिम लीग और मोहम्मद अली जिन्ना ने। अब देखिए आगे, मोहम्मद अली जिन्ना ने लीग की पाकिस्तान की मांग के समर्थन में प्रत्यक्ष कार्रवाई दिवस का आह्वान किया। मोहम्मद अली जिन्ना ने कहा है या तो पाकिस्तान दो, नहीं तो मुसलमान लड़कर लेंगे पाकिस्तान। और डायरेक्ट एक्शन डे कह दिया कि प्रत्यक्ष कार्रवाई दिवस मनाएँगे, और प्रत्यक्ष कार्रवाई दिवस मना दिया गया। ध्यान रखना, 16 अगस्त 1946 को मुस्लिम लीग के द्वारा प्रत्यक्ष कार्रवाई दिवस मनाया गया। डायरेक्ट एक्शन, मार काट मचा दो, दंगे फैला दो, और हिंदू और मुसलमानों के बीच बहुत जबरदस्त दंगे शुरू हो गए, लड़ाई झगड़े शुरू हो गए। मुसलमानों की मांग थी अलग देश लेंगे। ये साबित करना चाहती थी मुस्लिम लीग, अंग्रेजी सरकार को ये दिखाना चाहती थी कि हिंदू और मुसलमान एक साथ रह ही नहीं सकते, इतने झगड़े होते हैं इनके बीच, इसलिए अलग देश दे दिया जाए। तो इस तरह भारत में खूनी खेल शुरू हो गया एक अलग देश की मांग के लिए। देखिए, पूरे भारत में सांप्रदायिक दंगे शुरू हो गए। हिंसा कलकत्ता से शुरू हुई। ये जो हिंसा थी, डायरेक्ट एक्शन डे जो प्रत्यक्ष कार्रवाई दिवस है, इसमें जो हिंसा हुई कलकत्ता से शुरू होकर ग्रामीण बंगाल, बिहार और संयुक्त प्रांत और पंजाब तक फिर ये फैल गई। पूरे देश में, पूरे उत्तर भारत में ये हिंसा, सांप्रदायिक दंगे फैल गए, बहुत ज्यादा मारकाट मची। फरवरी 1947 में लॉर्ड वेवेल की जगह लॉर्ड माउंटबेटन को वायसराय नियुक्त किया गया। अब भारत में 1947, फरवरी 1947 में एक नए व्यक्ति को अंग्रेजों ने भेजा है, लॉर्ड माउंटबेटन को वायसराय बनाया है भारत में। उनको लगता था कि लॉर्ड वायसराय भारत के जो लॉर्ड सॉरी ये माउंटबेटन जो है ये भारत के मामलों को बहुत अच्छे से समझेंगे और हिंदू मुसलमानों के बीच जो दंगे हो रहे हैं, लड़ाई झगड़े हो रहे हैं, इनका कुछ ना कुछ समाधान निकालेंगे। इसलिए भारत में अंतिम प्रयास किया अंग्रेजी सरकार ने, जिसे व्यक्ति को भेजा शांति के प्रयास करने के लिए, उसका नाम था अंतिम गवर्नर जनरल या वायसराय लॉर्ड माउंटबेटन। अब देखिए, माउंटबेटन ने वार्ताओं के अंतिम दौर का आह्वान किया, नेताओं को बुलाया, मुस्लिम लीग, कांग्रेस के सबसे बातचीत की, गांधी जी से भी बातचीत की। आखिरी प्रयास था कि भाई विभाजन ना हो, विभाजन को टाला जा सके, देश के बंटवारे को टाला जा सके और किसी तरह एक संयुक्त देश बनाया जा सके भारत को। तो देखिए, लेकिन सुलह के सभी प्रयास विफल रहे। जितने भी माउंटबेटन ने कोशिश की, सभी प्रयास असफल रहे, शांति स्थापित नहीं हो सकी हिंदू और मुसलमानों के बीच। अंत में उन्होंने, अंत में किसने, माउंटबेटन ने अंग्रेजी सरकार से बातचीत की इंग्लैंड में कि भाई खूब प्रयास कर लिए, नहीं हो रहा इनके बीच समझौता, तो फिर क्या करें, तो फिर विभाजन कर दो, भारत के टुकड़े कर दो, मुसलमानों को अलग देश दे दो और हिंदुओं को अलग देश दे दो। तो देखिए अंत में उन्होंने घोषणा की कि ब्रिटिश भारत को स्वतंत्रता दे दी जाएगी, स्वतंत्रता दी जाएगी भारत को। आगे क्या लिखा है, लेकिन उसका विभाजन भी होगा, विभाजन के साथ स्वतंत्रता दी जाएगी। तो ध्यान रखना, भारत का विभाजन किस योजना के तहत हुआ, जो लॉर्ड माउंटबेटन ने योजना प्रस्तुत की उसके तहत भारत का विभाजन होगा। औपचारिक सत्ता हस्तांतरण के लिए 15 अगस्त का दिन नियत किया गया कि हम सत्ता का हस्तांतरण कर देंगे, 15 अगस्त को भारतीयों को सत्ता सौंप देंगे, लेकिन साथ ही देश का विभाजन भी किया जाएगा। देखिए अब विभाजन कैसे होगा, ये निश्चित किया गया कि विभाजन कैसे हो। भारत के तो हर क्षेत्र में मुसलमान हैं, हिंदू मुसलमान सदियों से एक साथ रह रहे हैं। दिल्ली में मुसलमान भी बहुत सारे हैं, हिंदू भी बहुत सारे हैं। हैदराबाद है, हैदराबाद में भी खूब सारे मुसलमान हैं। तो भारत में मुसलमान हिंदू आपस में मिलजुल के पूरे देश में फैले हुए हैं। अब हम कैसे कह दें उन मुसलमानों को जो भारत के अंदर रह रहे हैं, उनको कैसे कह दें कि जाओ ये आज तुम्हारा देश हमने अलग बना दिया, अपने झोला झंडी उठाओ और उधर जाओ। और इधर बहुत सारे हिंदू थे, सिख वगैरह बहुत ज्यादा थे, उनको कैसे कह दें कि तुम जाओ तुम्हारा देश अलग है। तो बड़ी दिक्कत थी कि कैसे विभाजन किया जाए। फिर भी विभाजन करना जरूरी था क्योंकि मुस्लिम लीग रुकी हुई थी कि हमें अलग देश चाहिए, और दूसरी बात यह भी थी कि बहुत ज़्यादा दंगे फैल रहे थे भारत में। तो फिर एक सीमा रेखा खींच दी गई कि एक तो इधर पाकिस्तान रहेगा और एक ये पाकिस्तान रहेगा। मतलब बंगाल के जो मुसलमान हैं वो तो इस तरफ चले जाओ, ये मुसलमानों का देश बनाया गया, एक पाकिस्तान ये बनाया गया और एक ये पाकिस्तान बनाया गया। इसे कहते हैं ईस्ट पाकिस्तान मतलब पूर्वी पाकिस्तान, और इसे कहते हैं वेस्ट पाकिस्तान मतलब पश्चिमी पाकिस्तान, और ये रहेगा भारत। ठीक है, तो इस तरह से विभाजन किया गया। 15 अगस्त को देश आजाद हो गया और विभाजन भी हो गया। जब 15 अगस्त को आजाद हुआ तो बहुत सारी जगह उत्सव का माहौल था, लेकिन बहुत सारी जगह दंगे फैले हुए हैं, मारकाट मची हुई है, घरों को जला रहे हैं, हिंदू मुसलमानों को मार रहे हैं, मुसलमान हिंदुओं को मार रहे हैं। यहाँ जो सीमा पर रहने वाले लोग थे उनको लगता था कि हम आज़ाद हो गए, लेकिन उनको पता नहीं था कि हम भारत में हैं पाकिस्तान में, क्योंकि ये जो बॉर्डर की लाइन खींची गई ये केवल एक कागज पर खींची गई थी। भारत का नक्शा रखा टेबल पे और अंग्रेजी सरकार ने उस पर लाइन खींच दी। लाइन खींचने वाले व्यक्ति का नाम था सर सिरिल रेडक्लिफ। ध्यान रखना, जिसने ये बॉर्डर की लाइन खींची भारत पाकिस्तान के बीच, उसका क्या नाम था? सर सिरिल रेडक्लिफ। इसलिए भारत पाकिस्तान के बीच जो अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा है उस, उसका नाम क्या है? सीरिल और रेडक्लिफ सीमा रेखा कहते हैं, क्योंकि सर सिरिल रेडक्लिफ ने खींची थी। और बांग्लादेश और भारत के बीच भी रेडक्लिफ सीमा रेखा है। तो फिर से एक बार समझना कि जब भारत आजाद हो गया तो यहाँ रहने वाले लोगों को पता ही नहीं था कि हम भारत में हैं या पाकिस्तान में। इधर रहने वाले, जैसे इधर गांव है, हुआ क्या कि इधर गांव है, ये गांव है, लाइन खींच दी गई, स्कूल इधर चला गया। कुछ लोगों के गांव इधर रह गए, जमीन दूसरे देश में चली गई, बीच में सीमा रेखा आ गई। तो मतलब बड़े ही अव्यवस्थित तरीके से विभाजन किया गया था, जमीनी स्तर पर नहीं, केवल नक्शे पे लाइन खींच दी गई थी। तो लोगों को समझ में नहीं आ रहा था कि खेत उधर रह गए, हम भारत में आ गए। भारत के मुसलमान हैं, अब वो इधर जाएंगे। तो देखिए ये जो हरी लाइनें हैं, मतलब भारत के जो मुसलमान हैं वो तो अब पैदल पैदल या ट्रेनों में या कैसे भी पाकिस्तान की तरफ जा रहे हैं। पाकिस्तान में रहने वाले हिंदू इधर आ रहे हैं, अपने घर बार खेत जीवन भर जो भी पूंजी कमाई वो सब छोड़ छाड़ के बस अपनी जान बचानी है किसी तरीके से और भारत में लौटना है हिंदुओं को। पाकिस्तान, यहाँ भारत में रहने वाले मुसलमानों को पाकिस्तान की तरफ जाना है। ऐसे ही इधर कि मुसलमानों को तो इधर आना है, हिंदुओं को इधर जाना है। बहुत बड़ा विस्थापन था ये, बहुत बड़ी त्रासदी है भारत के इतिहास में, दुनिया का सबसे बड़ा विस्थापन था। जरा सोच के देखिए कि जीवन भर कमा के जो घर बनाया, खेत हैं, पूंजी है, उन सबको छोड़ के और बस अब जाना है किसी दूसरे देश में और बस वहां जीरो से शुरुआत करनी है। कितना मुश्किल होगा उन लोगों के लिए। और जब वो लोग जा रहे थे तो रास्ते में जब इधर से हिंदू आते थे, पाकिस्तान की तरफ से हिंदू भारत में आ रहे थे, तो रास्ते में मुसलमान उनको मार देते थे, काट देते थे, लूट लेते थे। ऐसा ही इधर से जब मुसलमान उस तरफ जा रहे थे तो हिंदू उनको मार काट मचा रखी थी उन्होंने। तो इस तरह से ये हिंसा हो रही थी। देखिए एक चित्र में आप ये देखिए कि ट्रेन में भर के लाहौर से तो दिल्ली की तरफ आ रहे हैं, दिल्ली और अमृतसर से लाहौर की तरफ जा रहे हैं। तो ट्रेनों में, ट्रेनें इतनी होती नहीं थी, इसलिए बहुत सारे लोग पैदल पैदल ही जा रहे थे। बाकी ट्रेनें देखो कैसे भर भर के, जितना सामान ले सकते थे उतना सामान इन्होंने देखो अपने साथ ले लिया। लेकिन ये जब ट्रेन चलेगी इधर से भारत से पाकिस्तान की तरफ या पाकिस्तान से भारत की तरफ, तो कोई गारंटी नहीं है कि ये जिंदा पहुंच भी सके सीमा पार, क्योंकि रास्ते में मार काट मच जाती थी, ट्रेन को रोक लिया जाता था और हिंदू मुसलमानों को मारते थे, जो भारत से मुसलमान पाकिस्तान जा रहे थे उनको, और पाकिस्तान से हिंदू भारत में आ रहे थे उनको मुसलमान मारते थे। तो इस तरह मारकाट मची हुई थी, ये पूरी की पूरी ट्रेन मार दी जाती थी, काट दी जाती थी। अब देखिए और एक चित्र कि कुछ लोग जब बच के पहुंच भी गई, ये दिल्ली का एक शरणार्थी शिविर का चित्र है। अब पाकिस्तान से इतने हिंदू भारत में आ गए, उनके घर वगैरह वहीं रह गए, खाने के लिए रोटी भी नहीं है उनके पास, वो भारत में आ गए हैं। तो कहाँ रहेंगे, कौन उनको खाना देगा? तो सरकार के द्वारा, भारतीय सरकार के द्वारा दिल्ली में इस तरीके से शरणार्थी शिविर बनाए गए थे। ये तंबू वगैरह लगा के इनमें उनको रखा गया था, बाद में धीरे धीरे उनको फिर बसाया गया। तो देखिए ये दो बच्चे हैं, ये बिछट गए अपने घर वालों से, किसी तरह ये जिंदा बच के पहुंच गए भारत में या भारत के पाकिस्तान में पहुंच गए। इनको पता ही नहीं है कि हमारे जो माता पिता हैं, हमारे घर वाले हैं, वो कहाँ हैं, जिंदा भी हैं या मर गए। तो इस तरह के ये दृश्य हैं, बड़े ही हृदय हिला देने वाले ये दृश्य हैं। देखिए एक और चित्र कि ये बहुत सारे लोग जब जा रहे थे, पहले ये चित्र देखते हैं कि ये इतने सारे लोग पैदल पैदल जा रहे हैं कि पाकिस्तान की तरफ या पाकिस्तान से हिंदुस्तान की तरफ। तो इतने सारे लोग पैदल पैदल बैलगाड़ियों में जा रहे हैं, पैदल पैदल निकल रहे हैं। यहीं पे हमले कर दिए जाते थे, इनको मार दिया जाता था। अब जैसे ये पूरा जुलूस जा रहा है पैदल पैदल, अब इन पे हमला हुआ तो देखिए उसके बाद उस जुलूस की क्या स्थिति हुई। बैलगाड़ियां टूटी पड़ी हैं, जली हुई हैं, लोग कटे पड़े हैं। तो इस तरह से ये हिंसा हुई थी। ठीक है, तो बच्चों हमने समझा थोड़ा सा कि किस तरह कैबिनेट मिशन ने बात की थी, क्रिप्स प्रस्ताव भी हमने थोड़ा सा इसमें देखा। थोड़ा भाग और बचा है वो हम अगली कक्षा में पूरा करेंगे इस अध्याय का। उम्मीद है आपको कक्षा पसंद आई होगी। मिलते हैं अगली कक्षा में। धन्यवाद।